सारा प्रेस मीडिया दिखा रहा है और आपको नहीं जानकारी है, ये दुखद और दुर्भाग्यपूर्ण है। उसकी जनून मांग परीक्षा को रद्द करने का, CBI से जांच कराने का, जो बार बार पेपर लीक कर रहा है, नियुक्ति घोटाला कर रहा है, नियुक्ति के नाम पर।
नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation, मैं आपके साथ अभिजीत सिंह। बीएसएससी के जो अभ्यर्थी हैं बीते दिनों सड़क पर प्रदर्शन कर रहे थे, जिसके बाद पुलिस प्रशासन के द्वारा उन पर लाठीचार्ज कर दिया गया। और जब मुख्यमंत्री Nitish Kumar से पूछा गया कि बीएसएससी छात्रों पर लाठीचार्ज हुआ है, तो उनका साफ तौर पर कहना है कि हमें तो मालूम नहीं है कि छात्रों पर लाठीचार्ज हुआ है। वहीं इसी पर bihar विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष Vijay Sinha ने साफ तौर पर कहा है कि मुख्यमंत्री को ये भी नहीं पता है कि छात्रों पर लाठीचार्ज हुआ है। उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि उनके प्रसा-, जो अधिकारी हैं वो बताते भी नहीं है। इनका इसका मतलब है कि मुख्यमंत्री Nitish Kumar का जो पकड़ है काफ़ी ढीला हो गया। क्या कुछ करें Vijay Sinha, पहले सुनिए उनकी बातों को।
यात्रा पर हैं, तब उन्होंने बयान दिया कि मुझे कोई जानकारी नहीं है कि किन बच्चों पे लाठीचार्ज हुआ है।
दौरा पे थे
देखिए, माननीय मुख्यमंत्री जी का अब पकड़ ढीली पड़ गई है। प्रशासन के लोग अब इनको पूरी बात बताते नहीं हैं। इतनी बड़ी घटना घट गई, पूरा प्रेस मीडिया चैनल सब दिखा रहा है और मुख्यमंत्री को ये जानकारी नहीं है। इससे बड़ा दुखद और दुर्भाग्यपूर्ण क्या होगा? मतलब bihar जल रहा है और मुख्यमंत्री को पता नहीं है। हद हो गई ये तो। हमारे बच्चे के ऊपर लाठीचार्ज हो रहा है, शांतिपूर्ण ढंग से वो जुलूस निकाल रहे थे और आपके पदाधिकारी क्या जुल्म ढा रहे हैं, सारा प्रेस मीडिया दिखा रहा है और आपको नहीं जानकारी है। ये दुखद और दुर्भाग्यपूर्ण है। उसकी जनून मांग परीक्षा को रद्द करने का, CBI से जांच कराने का, जो बार बार पेपर लीक कर रहा है, नियुक्ति घोटाला कर रहा है, नियुक्ति के नाम पर किस तरह से भ्रष्ट तंत्र की मजबूती दिखाई पड़ रही है, ये दुखद और दुर्भाग्यपूर्ण है। इनको तो नॉलेज ही नहीं है तो हम क्या करें। बहुत ज्ञानवान बनते हैं, कई लोग उसमें हैं महागठबंधन के। आज देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने जो लघु कुटीर उद्योग से बड़े उद्योग का वातावरण बनाया, रोजगार का सृजन किया, आज मुद्रा योजना के माध्यम से जानकारी लीजिए, पूछिए उनसे कितना करोड़ लोग लाभ उठाया। मुद्रा योजना क्या है?
मुद्रा योजना का लाभ कौन लोग उठाया है? और लघु कुटीर उद्योग में कितने लोगों को रोजगार का अवसर मिला? ये 24-25 करोड़ से ज्यादा संख्या में लोगों को रोजगार का अवसर मिला है। एक वातावरण बना है देश के अंदर, एक माहौल खड़ा हुआ है। आप ढोल बजा रहे हैं, दूसरे को पूछने के पहले आप bihar में 20 लाख रोजगार का सिर्फ बता तो दें कि जिसको रोजगार देंगे उसको वेतन कहाँ से देंगे। आप कम से कम शिक्षक अभ्यर्थी साढ़े तीन लाख है, आप उसको तो रोजगार दे दें। डेढ़ लाख को एनडीए ही स्वास्थ्य विभाग में निकाल के गया है, उसको तो रोजगार दे दें। आप 20 लाख का तो छोड़ दें, 10 लाख भी कर दें तो लोग समझेगा कि नहीं इसमें दम है। अपने तो कुछ करना नहीं है और दूसरे से हिसाब पूछना है। बत्तीस तैंतीस साल आप रहे हैं, बड़े भाई छोटे भाई मिल करके, और 60 से पैंसठ साल कांग्रेस के लोग भी शासन किए हैं। ये अपना हिसाब पहले दे दें। देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी आज लोगों को स्किल डेवलपमेंट के माध्यम से करोड़ों लोगों को रोजगार दिए हैं। आइए बहस करिए, बैठ करके तर्क करिए कि कितना रोजगार का सृजन हुआ, कितना रोजगार का अवसर बढ़ा। रोजगार के नाम पर आप लोग को बोलने का कोई अधिकार ही नहीं है, क्योंकि आपके समय में क्या रोजगार था? अपहरण उद्योग का रोजगार था ना, हत्या, अपहरण, लूट, बलात्कार का खेल खेलने वाले लोग का रोजगार देते थे ना। राजद कांग्रेस की सरकार थी, bihar के अंदर कौन कौन सा रोजगार था? आज कम से कम एनडीए की सरकार रही, वो रोजगार खत्म हो गया। लेकिन हाँ, आपकी सरकार बीच में 2013 के बाद बनी, मुख्यमंत्री Nitish Kumar जी शराब का रोजगार सबको दे दिए। सरकार में आप भी सम्मिलित थे ना। हम तो विपक्ष के नाते चेतावनी भी दिया था कि जो शराब का आप बंदिश करने जा रहे हैं, तंत्र कमजोर है, आपका तंत्र भ्रष्ट है, सरकार में भ्रष्ट लोग बैठे हैं। शराब के नाम पर हमारे बेरोजगार नौजवानों को शराब का माफिया बनाने का खेल आप खेल रहे हैं, एक नए आपराधिक वर्ग को तैयार कर रहे हैं। ये शराब सप्लायर का रोजगार आपने जरूर सृजन किया, इसके अलावे कौन सा रोजगार bihar में बढ़ा? अरे जो रोजगार देने वाला है वो तो पलायन कर रहा है, निवेशक bihar में आ कहाँ रहा है?
उसको सुरक्षा नहीं मिल रही है। जिस तरह से यहाँ हत्या, अपहरण, लूट हो रहा है, निवेशक भाग रहा है, लोग बेरोजगार हो रहे हैं। निवेशक को जहाँ सुरक्षा मिलती है वहीं जाता है, वहीं रोजगार का सृजन करता है और रोजगार का अवसर मिलता है।
एक आखिरी।
तो आपने साफ तौर पर सुना Vijay Sinha का, उनका साफ तौर पर कहना है कि जो मुख्यमंत्री Nitish Kumar का है पकड़ है वो काफ़ी ढीला हो गया, हो गया है। उनके अधिकारी ये भी नहीं बताते हैं कि छात्रों पर लाठीचार्ज हुआ है। और वहीं बात करें तो राम मंदिर पर भी उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि जिस तरह से यूपी में रामराज है उस तरह bihar में भी रामराज आएगा। इस तमाम खबरों को बने रहे News4Nation के साथ। नमस्कार।